Hello friends, welcome to WIT ABOVE PAR. And देखिए, आज मार्केट का हॉलीडे है और हम कुछ स्टॉक्स ऐसे देखेंगे आज अलग-अलग वीडियोस में जिनके अंदर आने वाले हफ्ते में एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो BAJAJ FINSERV के बाद में अब स्टॉक आ रहा है BAJAJ FINANCE. देखिए, BAJAJ FINSERV के ऊपर काफी सारा डिस्कशन मैंने अभी पिछले हफ्ते 2 से 3 वीडियोस बना के आपको बता दिया है, पोस्ट कर दिया, उसको आप जाकर चेक कर सकते हैं वो वीडियोस। अब जब एक स्टॉक के अंदर एक हायर लेवल से अचीव हो जाता है, न्यूज भी डिस्काउंट हो जाती है, then फिर जनरली लोग क्या करते हैं कि देखिए वहां से पैसा निकालकर दूसरे और पोटेंशियल स्टॉक्स में ले जाने लगते हैं। तो मुझे उसी ग्रुप की BAJAJ FINANCE कंपनी ऐसी लगती है जहां पर एक अच्छा खासा मोमेंटम अभी आपको देखने को मिल सकता है। और ये स्टॉक अभी अपने 52 वीक हाई के स्टेट से कहां पर है वो हम लोग पहले देख लेते हैं। देखिए, 18 अक्टूबर को पिछले साल इस स्टॉक का 52 वीक हाई लगा था 8050 पर, और सेवनटीन्थ ऑफ जून को इस स्टॉक ने 5220 रुपीस का 52 वीक लो भी लगाया था, 2 महीने पहले अगर हम लोग देखें। नाउ मैं आपको चार्ट्स के ऊपर सीधा लेके चलता हूं, यहां पर देखते हैं क्या सिचुएशन है। सबसे पहले तो आप एक ब्रॉडर व्यू देख लीजिए वीकली चार्ट्स के ऊपर BAJAJ FINANCE में क्या सिचुएशन है। एंड ये चार्ट मैंने लास्ट BAJAJ FINANCE की वीडियो में भी आपको बताया था, दिखाया था कि अगर ये पर्पल लाइन क्रॉस कर जाती है then definitely एक ब्रेकआउट वाली सिचुएशन आपको देखने को मिल जाएगी। एंड 3 हफ्ते पहले इस वाली कैंडल के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल आप देख पा रहे हैं, यहां पर एक ब्रेकआउट आ गया है और इसने इस पूरे के पूरे डाउन ट्रेंड को रिवर्स करा दिया, यानी कि ये सिर्फ पुल बैक नहीं रहा, अब एक सर्टिफाइड आप कह सकते हैं रिवर्सल यहां पर आ चुका है BAJAJ FINANCE के स्टॉक में। फाइन, अब ये जो रिवर्सल है ये क्या शो कर रहा है? सबसे पहले तो आप ये देखिए कि ये जो कैंडल है, ये जो ग्रीन कैंडल है, ये इतनी लॉन्ग लेंथ कैंडल है कि पिछले कई महीनों में इनफैक्ट अगर आप इसको और थोड़ा सा स्क्वीज करके देखने की कोशिश करें तो आपको ये चीज दिखाई दे जाएगी कि ऐसी बड़ी कैंडल पिछले 1 2 3 साल में भी आपको यहां पर नहीं दिखाई दे रही। तो it means कि लंबे टाइम का कंसोलिडेशन ओवर होता हुआ दिखाई दिया है BAJAJ FINANCE के स्टॉक में। और अगर यहां पर आप इसको प्ले करते हैं तो काफी ज्यादा प्रायर कंडीशन से काफी ज्यादा सेफ आपका ट्रेड या फिर इन्वेस्टमेंट होगा। अब इस स्टॉक के अंदर अगर और कोई मूव आएगा तो सबसे पहला रेजिस्टेंस इसको यहां पर मिलने वाला है और लेवल्स है 7600 के। फाइन, ये क्लियरली आपको दिखाई दे रहा है यहां पर ये एक रेजिस्टेंस है। अगेन इसको निकाल के ऊपर की तरफ जाएगा क्योंकि देखिए मोमेंटम तो भी हाई है, तो मोमेंटम के अंदर अगर थोड़ा बहुत यहाँ कंसोलिडेट हुआ भी तो भी कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद तो यहाँ पर क्रॉस करेगा ही करेगा। Then फिर ये डेफिनेटली अपने 52 वीक हाई पर पहुंचता हुआ दिखाई देगा जो 8050 के हैं। तो इस वक्त इस मोमेंटम में इसको प्ले करना बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आप एक शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हो तो आपको अपनी एंट्री और एग्जिट पहले से पता होनी चाहिए रिस्क टू रिवॉर्ड के हिसाब से। आप ये देखिए, मैं अब डेली चार्ट्स आपको दिखा रहा हूं। डेली चार्ट्स के हिसाब से देखिए, पहला इंडिकेशन जो मुझे दिखाई दिया वो मैं आपको दिखा देता हूं।
पहला इंडिकेशन मेरे पास में आ रहा है 250 डेमा से। 200 डेमा ये ग्रीन लाइन है एंड ये जो ब्लैक लाइन है ये 50 ईएमए। ये दोनों आगे की तरफ एक्सटेंड हो रही हैं और अगर ये ऐसा होता है तो एक गोल्डन क्रॉसओवर बनेगा। गोल्डन क्रॉसओवर का मतलब सीधा सीधा यही है कि स्टॉक के अंदर और बाइंग आपको देखने को मिल, मिल जाएगी और ये स्टॉक और फर्दर नई लेवल्स पर जाएगा। ऑल टुगेदर आप देख सकते हैं रिसेंट में जो इसने एक हाई लेवल्स लगाए थे 7600 के, वहां से जो गिरावट आई थी, एक सिग्निफिकेंट गिरावट आई थी जून 2022 तक, वो कंप्लीट हो चुकी है। पूरी वी शेप रिकवरी आपको यहां पर देखने को मिल गई। इसको हम लोग वी शेप रिकवरी बोलते हैं, ठीक है ना। तो वी शेप रिकवरी यहां पर आ गई है और मैंने अभी आपको दिखाया वीकली चार्ट्स पर कि ये जो रिकवरी है this is not a pull back, this is actually a reversal. और स्टॉक 200 डेमा के ऊपर ट्रेड हो रहा है तो it means ये एक बुल ट्रेंड में है, ये एक अप ट्रेंड में है। अब देखिए यहां पर थोड़ा सा प्राइस एक्शन समझते हैं। डेली चार्ट्स के ऊपर एक बुलिश कैंडल मिली, यहां पर आने के बाद भी देखिए जनरली क्या होता है कि इतना बड़ा जब वॉल्यूम का बार बनता है तो उसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग भी सिग्निफिकेंट हो जाती है अगर वो स्पेक्यूलेशन हो। शब्दों पे ध्यान दीजिएगा, इतनी बड़ी बुल कैंडल आपने देखी, इतना बड़ा वॉल्यूम उस कैंडल के ऊपर देखा, तो आने वाले कुछ दिनों के अंदर आपको वहां पर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है अगर ये लोग स्पेक्यूलेशन के लिए आए थे। लेकिन वाकई में अगर ये वाला एरिया मैं एक्यूमुलेशन का मानता हूं कि ये एक्यूमुलेशन का एरिया है तो डेफिनेटली फिर अब ये एक एडवांसमेंट की स्टेज पर निकल गया है। जैसे मैं आपको बताता हूं कि चार स्टेजेस होती हैं, तो फर्स्ट स्टेज यहां कंप्लीट हो गई है, सेकंड स्टेज यहां पर एडवांसमेंट की चल रही है। एडवांसमेंट की स्टेज में ये स्टॉक कंसोलिडेट हो रहा है इन लेवल्स के आसपास जो तकरीबन 7200 के हैं। 7200 के लेवल पर स्टॉप लॉस लगाएंगे और उसके बाद में यहां से आप पोजीशंस बना सकते हैं। काफी अच्छे टारगेट्स, इनफैक्ट बड़े टारगेट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। 7600 रुपीस का हर्डल, ये टारगेट वन मान लीजिए शॉर्ट टर्म के जो ट्रेडर्स हैं, ये निकलते ही आपको एक नया 52 वीक हाई लगता हुआ दिखाई देगा। आपको अगले टारगेट 8050 भी नहीं रखने, आपको यहां पर एटलीस्ट 8100 के टारगेट्स देखने को मिल जाएंगे, जिस मोमेंटम में इस वक्त BAJAJ FINANCE का ये स्टॉक आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि आने वाले दिनों में nbfc सेक्टर के लिए कोई नेगेटिव न्यूज अगर नहीं रहेगी तो BAJAJ FINANCE एक ऐसा प्रोमिनेंट स्टॉक निकल के आएगा जो सबसे ज्यादा हाई रिस्क टू रिवॉर्ड आपको दिखा सकता है, यानी कि पैसा कमाने की प्रोबेबिलिटी यहां पर ज्यादा होती हुई आपको देखने को मिल सकती है। अब सबसे बड़ी बात क्या है कि देखिए इस अब यहां पर ना थोड़ा सा आपको टेक्निकल क्या चीज देखने में बताता हूं। इसका आरएसआई बहुत हाई लेवल्स पर है, 85 के आसपास है। 85 के लेवल पर कभी भी किसी स्टॉक में पोजीशन नहीं बनानी चाहिए क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग आती है और जब प्रॉफिट बुकिंग आती है तो बड़ी सिग्निफिकेंट प्रॉफिट बुकिंग आती है इस स्टॉक में। फाइन। अब आरएसआई क्या है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स क्या है, ठीक है ना, जो प्राइस एंड वॉल्यूम्स को कंबाइन करके आपको स्टॉक की स्ट्रेंथ बता रहा है। अब यहां पर अगर ये एडवांसमेंट स्टेज है जैसे मैंने आपको बताया, तो ये छोटे छोटे वॉल्यूम के बार पर भी स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा, नीचे नहीं आएगा। अब इसको वॉल्यूम की जरूरत नहीं है क्योंकि यहां पर सिर्फ प्राइस प्ले करेगा। जो लोग यहां पर आ चुके हैं वो सिर्फ अपना इतना काम करेंगे कि इस स्टॉक को बैठकर देखेंगे, केवल डिफेंड करेंगे, वो एक पर्टिकुलर लेवल से नीचे ना जाए। अब वो पोजीशन नहीं बनाएंगे। तो छोटे-छोटे रिटेलर्स भी अगर यहां पोजीशन बनाने लगे देन डेफिनेटली ये स्टॉक हर एक टिक के ऊपर ऊपर के लेवल पर जाता हुआ दिखाई दे जाएगा। इसलिए डाउनसाइड बहुत लिमिटेड है, मतलब इसका आरएसआई नीचे आएगा क्योंकि वॉल्यूम सब ज्यादा नहीं रहेंगे, वॉल्यूम्स कम रहेंगे एज पर द एक्सपेक्टेशन जो सेकंड स्टेज में होता है एडवांसमेंट की। वॉल्यूम अगर कम रहेंगे तो भी इसका आरएसआई जो है नीचे आएगा, लेकिन प्राइस नीचे नहीं आएगा, प्राइस ऊपर ही रहेगा। इसलिए मैं समझता हूं कि शॉर्ट टर्म के ट्रेडर है वो 7200 का यहां पर स्टॉप लॉस लगाएंगे और थोड़ा सा कंजर्वेटिव होना चाहें तो और थोड़ा सा 50 से 100 रुपए नीचे 7100 पर आ सकते हैं, बट इससे ज्यादा नीचे स्टॉप लॉस लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि स्टॉक के अंदर जो मोमेंटम है वो 7100 नीचे की तरफ डाउन साइड में क्रॉस नहीं होने देगा एज पर द सिचुएशन जो आती हुई दिखाई दे रही है। तो अलग-अलग कॉम्बिनेशंस आपको बनाने चाहिए स्टॉक के अंदर, सिचुएशंस के, स्ट्रेटजीज के, तब आपको कोई बड़ा लेवल या टारगेट दिखाई देता है। तो एग्जैक्ट एक्चुअल टारगेट मैं इसलिए नहीं दे सकता क्योंकि यहां से जैसे ही 7600 क्रॉस करेगा तो एक बड़ा मोमेंटम और क्रिएट हो जाएगा और इन्फ्यूज हो जाएगा इस स्टॉक में, एंड उस सिचुएशन में 8050 भी ये इजीली ब्रेक कर देगा। तो बड़ा रेजिस्टेंस 8050 ना होके 7600 होगा, जो प्रीवियस स्विंग हाई लेवल्स थे रिसेंट स्विंग के, इसको ये निकालता है जितनी जल्दी उतनी जल्दी ये अपने नए लेवल्स पर पहुंचेगा। तो मैं ऐसा मानता हूं कि देखिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त की जो एक्सपायरी है वहां पर आपको ये नए 52 वीक हाई लगाता हुआ दिखाई दे सकता है, मतलब उससे पहले आपको यहां पर इसी मंथ में नए 52 वीक हाई आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो ये मेरा मानना है BAJAJ FINANCE में, एंड विद लॉजिक जो मैंने यहां पर आपको एक्सप्लेन किया है। तो this is all about Bajaj Finance. ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। पोजीशन अगर बनाने जा रहे हैं, कंफ्यूजन कोई भी है स्टिल इस वीडियो के बाद में, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय जरूर ले लीजिएगा किसी भी पोजीशन को बनाने से पहले। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलूंगा बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.